नमस्कार, NewsClick की तरफ से इस समय हम खड़े हैं Bally में। यहाँ से CPM की उम्मीदवार हैं, संयुक्त मोर्चे की उम्मीदवार हैं, बहुत ही युवा दिप्शिता, और उनका चुनाव प्रचार अभी चल रहा है। ज़बरदस्त नारे और भाषण के बाद हमने उनको बड़ी मुश्किल से पकड़ा है यहाँ पर। NewsClick में आपका स्वागत है। आ, ये बताएं कि आप जेएनयू से उतरकर सीधे बंगाल की धरती में आई हैं, क्या अंतर लग रहा है?
आ, वैसे तो वो जंप एकदम सीधा नहीं था। मेरा जो राजनीति के साथ जुड़ाव है वो बंगाल से शुरू हुआ था। मैं जब आशुतोष कॉलेज में पढ़ती थी तब मैं SFI का सदस्य बना, उसके बाद कलकत्ता डिस्ट्रिक्ट कमेटी का मेंबर बना, उसके बाद जेएनयू गया। और पिछले दो सालों से इसलिए क्योंकि मैं ऑल इंडिया जॉइंट सेक्रेटरी हूँ तो जेएनयू के बाहर भी जो राजनीति है, जो छात्र राजनीति है, उनके साथ जुड़ने का, उनके बीच पार्टिसिपेट करने का मौका मिला। पर हाँ, ये जो चुनाव है ये अलग है, क्योंकि इसके पहले हमने जिन लोगों से बात किया है वो छात्र ही थे। जो मीटिंग हम एड्रेस किया है उसमें बस हम छात्रों के बारे में बात कर रहे थे। पर ये सचमुच का लड़ाई है। हाँ, इसमें राजनीति ऑफकोर्स विचारधारा का लड़ाई तो है, उसके साथ साथ बहुत सारी प्रैक्टिकल प्रॉब्लम्स हैं। बहुत सारे यहाँ पे लोग हैं जो इसलिए क्योंकि वो वामपंथी राजनीति के साथ जुड़े हुए थे, उनका घर तोड़ा गया, वो घर में नहीं रह पाए थे। बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो पिछले दस सालों में एक बार भी अपना वोट खुद नहीं दे पाए। तो ये जो संघर्ष है, ये संघर्ष मेरे लिए अलग है। पर यहाँ के जो साथी है, जो कॉमरेड है, जो आम लोग हैं, जिस प्यार से, जिस मोहब्बत से मुझे अपनाए हैं, आ, मैं बहुत सुकून में हूँ, मैं बहुत कॉन्फिडेंट हूँ कि अगर ये लड़ाई है तो ये लड़ाई आगे जा सकती है।
सब लोग कह रहे हैं कि बंगाल बदल रहा है, बंगाल की राजनीति बदल रही है। बंजा बंगाल में हम अभी नंदीग्राम और बाकी सब जगहों से होके आए, वहाँ पर जिस तरह का ध्रुवीकरण है, आप तो बंगाल की हैं, कितना बंगाल बदल गया?
बंगाल बदला है पिछले दस साल में। बंगाल में बहुत मूलभूत परिवर्तन आया है। अगर आप दस साल पहले 2011 का चुनाव देखेंगे तो चुनाव का मुद्दा क्या था? कृषि होगा या शिल्प होगा, मतलब इंडस्ट्री होगा। Either it's going to be industry और it's going to be agriculture. और उसको लेकर एक डिबेट था, बहुत लंबी चौड़ी डिबेट थी, एकेडमिक डिबेट भी था, राजनीतिक डिबेट भी था। पर अब 2021 में जब चुनाव होने वाला है, कोई ये बात नहीं कह रहा है कि हमारी इस राज्य के अंदर अगर इंडस्ट्री बनेगा तो उसका नीति क्या होगा, अगर ज़मीनें ली जाएगी तो उसका पॉलिसी क्या होगा। जो बात हम 10 साल पहले कर रहे थे कि एक डेवलपिंग नेशन, एक डेवलपिंग स्टेट को अगर आगे जाना है, अगर इंडस्ट्रियलाइजेशन करना है तो उसका पॉलिसी क्या हो सकता है, उस पॉलिसी के बारे में, उस आगे जाने के बारे में अभी कोई बात ही नहीं है। अभी अगर चुनाव हो रहा है तो वो धर्म के आधार पर हो रहा है, परिचिति के आधार पे हो रहा है, जहाँ पे नरेंद्र मोदी जी हिंदू मुसलमान पोलराइजेशन करने की कोशिश कर रहा है, वहीं पे ममता बनर्जी जो स्लोगन लेके आई है कि बांग्ला नीजेर मेके ही चाहे, जो कहीं ना कहीं एक बहुत ज़्यादा शोविनिस्ट एक अप्रोच है, नेटिविस्ट अप्रोच है। और बंगाल में वो लोग जो लोग बंगाली नहीं बोलते हैं, जो हिंदी भाषी लोग हैं, जो उर्दू भाषी लोग हैं, उनके साथ उन्होंने एक फूट डालने की कोशिश की। तो ये जो दोनों दोनों ध्रुवीकरण है, ये दोनों जो पोलराइजेशन है, ये पश्चिम बंगाल की राजनीति में बहुत नया है और बहुत डरावना है। हम लोग जो बचपन में यहाँ से पले बड़े हुए हैं, जिस तरीके से लोग सोच रहे हैं, जिस तरीके से लोग बात कह रहे हैं, जिस लैंग्वेज में नेता एक दूसरे के साथ बात कर रहे हैं, ये हमने देखा नहीं, ये हमने सुना नहीं है। और यही बड़ी चैलेंज है कि ना कि हमें बस दो पॉलिटिकल पार्टी को हराना है, पर ये राजनीति में जो बदल हुआ है उस बदल का उस बदल का भी सुधार लाना है।
अभी जो बंगाल में जिस तरह से पोलराइजेशन है, जिसका आपने जिक्र किया, हिंदू मुसलमान, खान पान सब कुछ दांव पे लगा है, बंगाल की संस्कृति दांव पे लगी है, यह कितना बड़ा चुनौती है आपके लिए? व्यक्तिगत तौर पर आप कितना बड़ा चैलेंज इसे देखती हैं as Indian citizen, as candidate, as a woman?
अगर आप BJP का पूरा जैसे उसका जो विचारधारा है अगर वो देखेंगे तो वो तो एंटी माइनॉरिटी है, एंटी वुमन है, एंटी दलित और बैकवर्ड कास्ट है। वो ये मानता ही है कि अगर हिंदू राष्ट्र बनेगा तो उसमें जो पुराना वर्ण व्यवस्था है वो वर्ण व्यवस्था रखा जाएगा, महिलाएं जो है वो बस घर की काम करेंगी, वो बच्चा पैदा करेंगी। जिस तरीके से पश्चिम बंगाल के अंदर महिलाएं पार्टिसिपेट करती रही रही है, और वो सिर्फ ये चौंतीस साल की बात नहीं, उसके पहले भी, चाहे वो कल्पना मित्र हो, कल्पना दत्त हो, इला मित्र हो, मतलब इतने सारे महिलाएं जो आज़ादी के संघर्ष भी लड़े हैं, जो पश्चिम बंगाल के थे, कभी उनको ये महसूस नहीं दिलाया गया कि आप तो महिला है। Mamata Banerjee herself is an example कि एक महिला होने के बाद भी वो पश्चिम बंगाल के अंदर बहुत पुरजोर तरीके से राजनीति कर पाई। पर अगर जो विचारधारा BJP इधर लेके आ रही है, अगर वो सब सच में इम्प्लीमेंट होता है तो पश्चिम बंगाल के अंदर पिछड़े तबकों से जो लोग आते हैं, गरीब परिवारों से जो लोग आते हैं, जो महिलाएं आती है, उनके लिए राजनीति करना बहुत मुश्किल होगा।
आपको कैंपेन के लिए दूसरी जगह भी जाना है, मुझे पता है समय बहुत कम है। एक आखिरी सवाल, उधर से सोनार बंगला है, उधर से दूसरा बंगला है, आपका बंगला क्या है?
हम तो कह रहे हैं ना हमें सोनार बांग्ला चाहिए, ना हमें ममता बनर्जी का बंगला चाहिए। बांग्ला में एक बात कहते हैं कि भांगा बुकेर पांजोड़ दिए नया बांग्ला गढ़बो, मतलब हमारा जो टूटा हुआ दिल है, इस टूटा हुआ दिल के साथ हम नया बंगाल बनाएंगे। तो ऐसा बंगाल हमारा होगा जिस बंगाल में कोई अगर नौकरी चाहता है, कोई रोज़गार चाहता है, उसको खून नहीं किया जाएगा। किसी भी आदमी को उसकी जात के नाम पे, उसकी मज़हब के नाम पे मारा नहीं जाएगा, पीटा नहीं जाएगा। हम एक ऐसा बंगाल बनाएंगे जो बंगाल का सपना लेके शहीद खुदीराम, मास्टर दा सूर्य सेन, ये सब लोग अपना शहादत दिए हैं। एक बंगाल जो सबका हो, किसी एक मज़हब, किसी एक जात या किसी एक भाषा का ना हो।
आपको कैसा समर्थन मिल रहा है इस तरह से आप पब्लिक में आई हैं, क्या आपको लग रहा है कि लोग साथ हैं आपके? क्योंकि पैसे का खेल है अभी।
आप खुद ही आप खुद ही देख पा रहे हैं लोग हमारे साथ है या नहीं है। हमारे साथ लोग हैं तो पैसा जो है उस पैसे से आप सब लोगों को नहीं खरीद सकते। कुछ लोग हैं जो पैसे के लिए बिक जाते हैं। हमने देखा एमएलए बहुत सारे जो तृणमूल के थे वो BJP में चले गए, पर इस पश्चिम बंगाल के जो मेहनतकश लोग हैं, जो आम लोग हैं, वो बिकाऊ नहीं है, वो बिकेंगे नहीं।
Thank you.
शुक्रिया।